हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी फोर्थ फरवरी और आज इस वीडियो में हम दो ऐसे PSU बैंक के बारे में बात करने जा रहे हैं जिस पर आप लॉन्ग टर्म के लिए अपना दाव खेल सकते हैं और भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि ये ऐसे बैंक्स हैं जिस पर चाहे वो दो साल बीत जाए, तीन साल बीत जाए, पाँच साल भी निकल जाए, ये बैंक वैसे के वैसे ही रहेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दो दो बैंक्स के बारे में बात करें। पहला बैंक है canara bank. देखिए अभी ये दो सौ बाईस रुपये पर ट्रेड कर रहा है, पिछले दिन भी पचास पैसे अप रहा है ये। और देखा जाए तो अगर पिछले एक हफ्ते का अगर मैं इस बैंक का डेटा निकालूं तो देखिए एक, एक ही हफ्ते में ये तीन परसेंट अप रह चुका है। और शायद अगर आपको पता हो तो मैंने इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूं। मैं तकरीबन दो हफ्ते पहले मैंने इसको वीडियो बनाया था और मैंने इसमें कहा था कि बाइंग रिकमेंडेशन भी मैंने इसमें दी हुई थी। और देखिए पिछले एक महीने की बात करें तो देखिए पंद्रह परसेंट डाउन रहा है ये। जब जब इसके नतीजे आए तब मैंने बनाया था और मैंने इसमें बाइंग रिकमेंडेशन दी थी। तकरीबन दो सौ बारह, दो सौ तेरह के आसपास तभी ट्रेड कर रहा था। और देखिए काफ़ी नीचे आ रहा था ये, कंटिन्यूसली नीचे आ रहा था, लेकिन, लेकिन इसके नतीजे आए, बेहतर नतीजे आए। और तो और जैसे कि हम सबको पता है कि गवर्नमेंट अब PSU बैंक्स में अपना पैसा डाल रही है, तो उसकी वजह से भी काफ़ी सारे बैंक्स में तेज़ी देखने को मिल रही है। और हालांकि गवर्नमेंट canara bank में पैसा नहीं डाल रही है, वो उन्होंने जो छोटी बैंक्स है उन सब में वो अपना पैसा इन्वेस्ट कर रही है। और देखिए canara bank में बात की जाए तो पंद्रह परसेंट की गिरावट है पिछले एक महीने में। आ, एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में आप देखिए अट्ठाईस परसेंट की इसमें गिरावट है, लेकिन दो सौ आठ का लो है और तीन सौ तेरह का हाई बना है इसमें। पिछले तीन साल की अगर हम बात करें तो canara bank में देखिए पैंतीस परसेंट का ग्रोथ है, चार सौ चालीस रुपये का हाई बना था और डेढ़ सौ रुपये का के आसपास का लो बना है इसमें। पिछले दस साल की अगर हम बात करें तो canara bank पिछले दस साल में जैसे कि आप देख सकते हैं कि सिर्फ छत्तीस परसेंट का ही ग्रोथ है। देखिए आठ सौ तेरह रुपये एक वक्त था जब ये आठ सौ तेरह रुपये तक भी गया था और एक सौ चालीस का लो भी बना था। तो इस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आप, आप canara bank में किस तरीके से प्रॉफिट अच्छे से कमा सकते हैं। लेकिन उससे पहले आ, देखते हैं, देखिए मिड कैप स्टॉक है, सोलह हज़ार सात सौ करोड़ का मार्केट कैप है। एनएसई में अगर आप देखेंगे तो थर्टी फोर लैक्स का वॉल्यूम ट्रेड है। और जो नतीजे इनके आए हैं आ, अच्छे नतीजे हैं। इंटरेस्ट अर्निंग की बात करें तो देखिए टेन परसेंट का ग्रोथ है और क्वार्टर दर क्वार्टर इसमें ग्रोथ देखने को मिला है। देखिए जो इंटरेस्ट अर्निंग दस हज़ार सात सौ करोड़ था दिसंबर दो हज़ार सत्रह में, सितंबर दो हज़ार अठारह में ग्यारह हज़ार एक सौ तेईस करोड़ और दिसंबर दो हज़ार अठारह में बारह हज़ार एक दो सौ करोड़ के आसपास का, मतलब ऑलमोस्ट टेन परसेंट का ग्रोथ। नेट प्रॉफिट भी आप देखिए क्वार्टर दर क्वार्टर बढ़िया नेट प्रॉफिट है। दिसंबर 2017 में 125 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, सितंबर 2018 में 300 करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट और दिसंबर 2018 में 317 करोड़ का नेट प्रॉफिट, 6% का ग्रोथ यहाँ पर भी है। और आप देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत ही बढ़िया, 72.55%। एफ आई की होल्डिंग है 4.67, म्यूचुअल फंड 7.63, इंश्योरेंस कंपनी 9.59, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर 5.24 और प्रमोटर्स के द्वारा एक भी शेयर यहाँ पर गिरवी नहीं है। 18 म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने अपना पैसा लगाया है, 136 एफ आई इसमें इन्वेस्टेड है और 10% डिविडेंड, हालांकि एक रुपये पर शेयर आपको डिविडेंड यहाँ पर मिल रहा है। तो देखिए अगर आप इसके पिछले चार्ट के बारे में बात करेंगे, 10 साल का यहाँ पे प्राइस, प्राइस चार्ट मैंने आपके सामने लगा लिया है। 142 रुपीज़ का लो है और 813 रुपीज़ का हाई, 800 रुपये से भी बड़े पर ट्रेड कर रहा था। देखिए तेज़ी आती है, गिरावट, फिर तेज़ी, फिर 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 गिरावट, फिर तेज़ी, फिर गिरावट, तो ये सिलसिला इसमें चलता रहा है। और देखिए ये वो शेयर्स हैं जिसमें आप पैसा बना सकते हो, क्योंकि इसका चार्ट है वो आपको इसी तरीके से देखने को मिल रहा है, गिरावट के बाद तेज़ी, तेज़ी के बाद गिरावट, तो इसमें आप पैसा बना सकते हो। जो चार्ट एकदम पूरा नीचे की तरफ गिरता हो उसमें पैसा लगाना थोड़ा रिस्की रहता है, क्योंकि आप प्रिडिक्ट नहीं कर पाते हो कि वो जब नीचे आ रहा है तो ऊपर कब जाएगा, तो वो प्रिडिक्ट करना मुश्किल है। लेकिन जो, जो शेयर इस तरीके के होते हैं जिसमें कैंडल आपको इस तरीके के अगर देखने को मिले तो ऐसे शेयर्स पर आप पैसा लगा सकते हो। और जब जब गिरावट आए, देखिए आप यहाँ पर, और जब जब गिरावट आए तब तब आप इसमें पैसा लगा सकते हो। गिरावट का इंतजार करिए और जैसे ही हल्की सी भी इसमें गिरावट दिखे आप इसमें एंट्री कर सकते हो। तो canara bank में मैं कहूँगा कि अभी से आप इसमें एंट्री कर सकते हो और अच्छा पैसा बना सकते हो। छोटी क्वांटिटी के शेयर खरीदिए, बीस तीस, अगर आपको 100 शेयर खरीदने हैं इसमें तो पाँच पाँच की क्वांटिटी में शेयर खरीदिए, क्योंकि देखिए चार्ट आपको इसका इसी तरीके से मिलेगा। अगर तीन दो, दो तीन अपर सर्किट लग रही है तो एक दो लोअर सर्किट भी लगेगी। तो गिरावट का वेट कीजिए और प्रॉफिट में आए तो बेच दीजिए, बढ़िया फायदा होगा। हालांकि इसका जो टारगेट भी है वो अगर आप एक साल का होराइजन है तो 20% इसमें प्रॉफिट का टारगेट देखने को भी मिल रहा है इसमें। दूसरा शेयर है state bank of india. देखिए ये वो शेयर्स हैं जिस पर तो भरोसा किया ही जा सकता है, डेफिनेटली पैसा डुबाएगा नहीं, क्योंकि चाहे किसी बैंक में गवर्नमेंट पैसा डाले ना डाले, इस बैंक में पैसा गवर्नमेंट हमेशा डालेगी जब भी इस बैंक के में कभी भी रिजल्ट अच्छा नहीं होगा। लेकिन ऐसा देखने को मिला नहीं है। स्टेट बैंक ने हमेशा अच्छा प्रॉफिट ला के दिया है। देखिए 270 पर ट्रेड कर रहा है, पिछले दिन भी ऑलमोस्ट तीन रुपए का ग्रोथ इसमें देखने को मिला है। पिछले एक हफ्ते की अगर मैं बात करूं तो पिछले एक हफ्ते में state state bank of India ने ऑलमोस्ट भी तीन परसेंट का ग्रोथ है, तेजी है। देखिए 259 का लो बना है और 270 का हाई जो अभी चल रहा है। पिछले एक महीने की अगर मैं बात करूं तो एक महीने में हालांकि छः परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है। आप चार्ट देखिए, नीचे की तरफ आता हुआ, उसके बाद यहाँ से ऊपर उठा है ये। पिछले एक साल की बात करें तो देखिए 0.68 परसेंट की गिरावट है, लेकिन 233 का लो है और 316 रुपये का हाई। पिछले तीन साल की मैं बात करूं तो 64 परसेंट का ग्रोथ है, 340 रुपये के आसपास का लो हाई बना है और एक सौ इक्यावन रुपये का लो। और 10 साल की अगर मैं बात करूं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो 10 साल में इसमें 158 परसेंट का ग्रोथ है, 89 रुपीज़ का लो है और 348 रुपीज़ का हाई बना है। और बात की जाए तो देखिए one of the largest cap market cap वाली बैंक है ये, दो लाख चालीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप लेके बैठा है। एनएससी में आप देखेंगे तो एक करोड़ से भी, मतलब सवा करोड़ से भी ज़्यादा वॉल्यूम ट्रेड देखने को मिल रहे हैं। और अगर यहाँ पे अगर हम बात करें, देखिए इंटरेस्ट अर्निंग की अगर हम बात करें तो क्वार्टर दर क्वार्टर देखिए इंटरेस्ट अर्निंग बढ़ता जा रहा है। 54,800 करोड़ दिसंबर 2017 में इंटरेस्ट अर्निंग था, वो 58,800 करोड़ के आसपास का रहा सितंबर 2018 में, और दिसंबर 2018 में 62,200 करोड़ के आसपास का रहा दिसंबर 2018 में। और देखिए 5.92 परसेंट का ग्रोथ यहाँ पर है। नेट प्रॉफिट भी आप देखेंगे तो देखिए 318 परसेंट का नेट प्रॉफिट है, जो जो सिर्फ 950 करोड़ हुआ करता था सितंबर में, दिसंबर में 3,950 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो चुका है इनको। होल्डिंग भी देखिए, शेयर होल्डिंग प्रमोटर्स के पास 58.53 परसेंट की होल्डिंग, एफआईएस के पास 9.37 परसेंट की होल्डिंग, म्यूचुअल फंड के पास 13.22 परसेंट की होल्डिंग, इंश्योरेंस कंपनी के पास 11.07 परसेंट की होल्डिंग, नॉन इंश्योरेंस इन्वेस्टर के पास 7.54 परसेंट की होल्डिंग। और देखिए एक भी शेयर गिरवी नहीं है, 72 म्यूचुअल फंड स्कीम्स इसमें इन्वेस्टेड है, 695 एफआईज इसमें इन्वेस्टेड है। और आप देखिए 260 परसेंट डिविडेंड, मतलब पर शेयर आपको दो रुपये साठ पैसे यहाँ पर मिल रहे हैं, तो बहुत ही बढ़िया है। और इसमें भी आप canara bank की तरह ही है, देखिए तेज़ी आती है, गिरावट आती है, तेज़ी आती है। तो ये ऐसी जो कैंडल्स होती है उसमें मैं यही कहूँगा कि जब जब गिरावट आए तब तब खरीदारी कीजिए, छोटी छोटी क्वांटिटी खरीदिए। अभी भी आप इसमें खरीदारी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि 270 काफ़ी ऊपर जा चुका है, अभी भी आप इसमें खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन छोटी छोटी क्वांटिटी फंसाइएगा। जब जब गिरावट आए तब थोड़ी और क्वांटिटी इसमें खरीद लीजिएगा, क्योंकि ये वो शेयर्स हैं जिसमें तेज़ी आएगी तो गिरावट भी आएगी। जैसे मैंने पहले कहा कि अगर तीन अपर सर्किट लगेगी इसमें तो दो लोअर सर्किट भी लगेगी, कुछ वक्त बाद ये वापस नीचे आएगा तो उस वक्त आप इसमें खरीदारी कर सकते हैं। तो इसी तरीके से ये दोनों बैंक, इसका भी अगर टारगेट देखें तो देखिए अभी ये 270 पर ट्रेड कर रहा है, तो एक साल में मुझे लग रहा है कि ये 320 330 रुपए तक जा सकता है। लेकिन उस बीच में चार्ट आपको इसी तरीके का देखने को मिलेगा, चार्ट आपको इसी तरीके का देखने को मिलेगा, ऐसा मेरा मानना है। तो ये दोनों बैंक है, काफ़ी बढ़िया बैंक है, इस पर नज़र बनाए रखें, इसको अपनी वॉच लिस्ट में रखिए और डेफिनेटली आपको बढ़िया रिटर्न देगा। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ अभी इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए। Thank you.